नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है और आपकी हथेली का जो आकार है ये पूरी तरह से आयताकार और चौकोर है। एक एनालिटिकल स्वभाव वाला व्यक्तित्व भी है आपका, एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है और मेहनती बहुत ज़्यादा है। मेहनत करने में कहीं भी कोई कायरता नहीं दिख रही है। वर्तमान स्थिति को देखें तो देखिएगा थोड़ा सा रेखाओं का जाल बनता हुआ दिख रहा है आपकी हथेली में। कहीं ना कहीं जीवन काल के वर्तमान में उलझन की स्थिति, दुविधा की स्थिति और कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई दिखाई दे रही है और जो आपके निर्णय लेने की क्षमता है वो थोड़ी सी क्षीण होती हुई दिखाई दे रही है। आप सही से डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। अगर ले भी रहे हैं तो कहीं ना कहीं नुकसान होने की अंदेशा आपको लग रहा है। दूसरा, जो आपकी आर्थिक सेहत है वो बेहद अच्छी नहीं दिखाई दे रही है, बहुत स्ट्रांग नहीं दिखाई दे रही है, बल्कि वो थोड़ी बीमार अवस्था में दिख रही है। तीसरा, इसका प्रभाव आपके जीवन के रिश्तों पे पड़ता हुआ दिख रहा है, चाहे वो सामाजिक रिश्ते हों, चाहे वो पारिवारिक रिश्ते हों या प्रोफेशनल रिश्ते हों, वो सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा है जिसको बिठाने की आप कोशिश कर रहे हैं। चौथा, इसका असर आपके कहीं ना कहीं स्वास्थ्य पे पड़ रहा है, चाहे वो आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो आपका मानसिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं उसमें विकार आते हुए वर्तमान में दिखाई दे रहे हैं। और पांचवा, इसका प्रभाव आपके जीवन की, आपकी डेवलपमेंट है, आपकी प्रोग्रेस है, उस पे पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। जब आप किसी भी काम को शुरुआत करते हैं या उसको शुरू करते हैं तो पहले तो वो थोड़ा ठीक चलने बैठ जाता है, उस टाइम खुशहाली भी रहती है, उत्साह भी बन जाता है, लेकिन परिस्थितियाँ घुमा फिरा के फिर उस चीज़ को वहीं पे टिका लेती हैं जहाँ से आपने शुरू किया था। तो ज़्यादातर किसी भी काम में आप बहुत ज़्यादा सफलता नहीं पाते हैं। जितना आप मेहनत करते हैं, परिश्रम करते हैं, उतना आपको उसका रिजल्ट नहीं मिल पाता है। तो इस कारण कहीं ना कहीं जो सफलता का आपका स्तर है उस रूप में नहीं पहुंच पाया है। तो थोड़ा सा नेगेटिव ऊर्जा की स्थिति भी यहाँ पे बन रही है। दूसरी स्थिति अगर हम देखें तो आप ध्यान से देखें तो एक रेखा इस तरह से आकर हृदय की लकीर पे पूरी तरह से समाहित हो गई है। दूसरी रेखा यहाँ से आकर इस प्रकार से आपकी जीवन की रेखा को काट रही है, आपकी करियर और धन की रेखा को काट रही है, आपकी मस्तिष्क की लकीर को काटती हुई और हृदय की रेखा को भी बाधित कर रही है।
यहाँ पे आपका राहु थोड़ा सा नेगेटिव अवस्था में आ गया है। और सबसे पहले मुश्किल ये आ रही है कि कहीं ना कहीं जीवन में कदम कदम पर आपको मुश्किलों का सामना वर्तमान में करना पड़ रहा है। पैसे रुपए को लेके, रोजगार को लेके, आजीविका को लेके हर जगह आपको उतार चढ़ाव झेलने पड़ रहे हैं और कहीं ना कहीं मन भी भटक सकता है। अल्कोहल के लिए ज़्यादा मन कर सकता है, फास्ट फूड खाने का ज़्यादा मन कर सकता है, या तमाम ऐसी चीज़ें खाने को ज़्यादा मन कर सकता है जो शरीर को नुकसान पहुंचाए। और थोड़ा सा इसका प्रभाव आपके व्यक्तित्व भी पर भी पड़ सकता है। आलसी ज़्यादा हो सकते हैं, आलस ज़्यादा आ सकता है। कर्जे की समस्या को भी दिखा रहा है, कहीं ना कहीं कर्जे की समस्या बन सकती है, थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता है। दूसरी बात अगर हम देखें यहाँ पे आपका अंगूठा अगर हम देखें तो ये आपके जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक निश्चित रूप से संघर्ष को दिखाता हुआ दिखाई दे रहा है। और जल्दबाजी में या भावनाओं के वशीभूत होकर अगर कोई काम करते हैं बिना एनालिसिस किए हुए, बिना सही से निर्णय लिए हुए, तो धन हानि को भी दिखा रहा है। ऐसे लोगों को जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक व्यवसाय बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए, क्योंकि अगर जल्दबाजी में बिना सोचे समझे अगर ये लोग व्यवसाय करते हैं तो उसमें नुकसान होता है। अगर बहुत ज़रूरी होता है व्यवसाय करना तो ऐसे लोगों को पार्टनरशिप में व्यवसाय नहीं करना चाहिए। एक बात का ध्यान रखें, खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा और खासकर बयालीसवें वर्ष के बाद चीज़ें आपके अंडर में आने बैठ जाएंगी, चीज़ें ठीक होने बैठ जाएंगी। और जीवन काल का बुढ़ापा काल भी जो छप्पनवें वर्ष के बाद का समय है वो बड़ा शानदार रहेगा। यहाँ पे आपकी करियर और धन की रेखा कुछ चीज़ें बिल्कुल सही कह रही है और उसका ज़बरदस्त लाभ मिलता हुआ आपको दिखाई दे रहा है और ये तिरतालीसवें वर्ष से ही ज़बरदस्त लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे करियर और धन की रेखा इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है, थोड़ा चंद्रमा से प्रभावित है। तो जीवन काल के बयालीसवें वर्ष के बाद से आपका जो करियर का मामला है, जो धन का मामला है, आपके पक्ष में आता हुआ दिखाई दे रहा है और इसमें वृद्धि होती हुई दिख रही है पैंतालीसवें वर्ष से। पैंतालीसवें वर्ष से कहीं ना कहीं जो है स्टेबिलिटी की ओर आप जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। मैं एक महालक्ष्मी का आपको रात्रि का उपाय दे रहा हूं, उसको विधिवत तरीके से करेंगे तो निश्चित ही आपको अच्छा लाभ होगा। अब चलते हैं आपकी हथेली की अन्य चीजों पे।
यहाँ पे हम देखें तो ये वाली उंगली आपकी तर्जनी की उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की, जिसको हम कहते हैं धार्मिक भावनाएं, बहुत अच्छे रूप में आपके अंदर रहने वाली है। ईश्वर में अच्छा खासा विश्वास आपका बना रहेगा। मिडिल फिंगर सीधी खड़ी है, कर्म के द्योतक है ये, कर्मशील पुरुष हैं आप। कर्म करने में कहीं भी कोई कायरता नहीं रहेगी, हमेशा कर्मशील बने रहेंगे और इसका फायदा भी आपको जबरदस्त रूप में मिलेगा। रिंग फिंगर पूरी तरह से झुक रखी है मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की चाह बहुत ज़्यादा रहेगी, नीम फेम पाने की चाह रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की चाह भी अच्छी खासी बनी रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो जो आपकी बृहस्पति की उंगली है उससे बड़ी है, मिडिल फिंगर से छोटी दिखाई दे रही है। रिस्क लेने की क्षमता बहुत अच्छी है, जोखिम उठाने की क्षमता है और उसमें कहीं कोई नुकसान अगर हो जाता है तो गिरकर पुनः उठने की क्षमता भी है, जिसे हिम्मती स्वभाव कहते हैं। ये अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। हमारा हस्तरेखा का पौराणिक शास्त्र कहता है कि ये उंगली अगर हमारी थोड़ी भी बड़ी हो आपकी बृहस्पति की उंगली से और मिडिल फिंगर से छोटी हो तो ऐसा व्यक्ति यशस्वी होता है, समाज में मान प्रतिष्ठा पाने वाला होता है, यश पाने वाला होता है, फेम पाने वाला होता है और अपने जीवन में सफल होता है। तो कहीं ना कहीं सूर्य के कारण आप सफल जरूर होंगे, ये इस प्रकार की चीज़ों को बता रहा है। सबसे छोटी उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है रिंग फिंगर की तरफ, तो धन कमाने की ललक जबरदस्त बनी रहेगी, इसका लाभ होगा। लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रहा है, तो मनी मैनेजमेंट, कागजों के रख रखाव और अकाउंटेबिलिटी में थोड़ी सी कमी भी रहेगी। वर्तमान में देखें तो सभी उंगलियों का नेचुरल तरीके से जो झुकाव है मिडिल फिंगर की तरफ दिखाई दे रहा है। ऐसे में जब जब आपका शनि थोड़ा सा भी अनबैलेंस रहेगा हथेली में या कुंडली में, ढैया में, साढ़े साती में या बकरी में रहेगा, तब तब आपके जीवन पर इसका प्रभाव गहरा और लंबा पड़ेगा। ऐसे में आप कई बार दुखी से हो जाएंगे, कई बार जीवन में सब कुछ होते हुए भी खुशियों में थोड़ी कमी देखने को मिलेगी। ये नेचुरल है तो इसका कोई उपाय नहीं होता है, शनि के ऊपर डिपेंड करेगा। अंगूठे के बारे में हमने बता दिया है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो हृदय रेखा आपकी इस तरह से आती हुई और एक लकीर इस तरह से जा रही है। निश्चित तौर पे महत्वाकांक्षा बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है, आगे बढ़ने की सोच बहुत ज़्यादा यहाँ पे दिख रही है और इसके लिए प्रयास भी बहुत अच्छे से करेंगे और कहीं ना कहीं सफलता की स्थिति में पहुंचेंगे भी।
कोई भी ऐसा काम ना करे, चाहे शेयर है, सट्टा है, जिसमें दो नंबर का पैसा आता हो। ये चीज आपके लिए नुकसानदायक साबित होगी, ये रसातल की ओर ले जाएगी, इसका विशेष ध्यान दें। मस्तिष्क रेखा देखें इस तरह से है, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन कल्पनाओं में बहुत ज़्यादा डूबे रहेंगे, कल्पना बहुत ज़्यादा करेंगे और थोड़ा सा एकाग्रचित्ता की कमी भी यहाँ पे बनी रहेगी। जीवन की रेखा पूरी हथेली को पार करती हुई दिखाई दे रही है, शानदार स्थिति में है, परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगा, बहुत केयरिंग वाला व्यक्तित्व तो आपका बना रहेगा। देखिएगा जीवन में जो तरक्की दिखाई दे रही है वो जन्म स्थान से बाहर बड़ी तरक्की है, जन्म स्थान में रहकर उतनी विशाल तरक्की नहीं दिख रही है। करियर और धन की रेखा के बारे में हमने जान लिया है। यहाँ पे देखेंगे हम करियर और धन की रेखा से एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिख रही है, ये बड़ा अच्छी रेखा है और यहाँ पे मस्तिष्क रेखा पे मिल रही है। आपको अपने जीवन काल में अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख निश्चित मिलेगा और सफलता निश्चित तौर पे आपके जीवन में आएगी और व्यवसाय में बड़ी तरक्की आपको हासिल होगी, खासकर जो है पैंतालीसवें वर्ष के आसपास बहुत बड़ी और जबरदस्त तरक्की को दिखा रहा है। बोलने के ढंग के कारण पैसा आएगा, लेकिन थोड़ा सा अपने पेट वगैरह का जरूर ध्यान रखें, डाइजेस्टिव सिस्टम का ध्यान रखेंगे। यहाँ पे अगर हम देखते हैं आपकी ये प्रथम रेखा इस तरह से है और यहाँ पे इस प्रकार की चीजें दिखाई दे रही है। जीवन काल के बुढ़ापे के समय चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, आरोग्य का मामला हो या तंदुरुस्ती का मामला हो, इसका विशेष ध्यान रखेंगे, क्योंकि पेट से संबंधित जो रोग है वो थोड़ा परेशान कर सकते हैं। तो योगा इत्यादि जरूर करें और खान पान का विशेष ध्यान रखें। सेकंड रेखा बहुत अच्छी है, आपकी करियर और धन की रेखा भी जबरदस्त है। तो खासकर पैंतालीसवें वर्ष का जो समय है उस समय से स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा आने वाली है और बड़ी सफलता आपके हाथ लगेगी। तीसरी रेखा अगर हम देखें बड़ी शानदार है। ठीक जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष से सुख का जो प्रभाव है जीवन में वो जबरदस्त रूप में पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य जो भोगने का सुख है वो जबरदस्त रूप में मिलने वाला है और जीवन में खुशियों के पल जल्दी आने वाले हैं, इस और ये इशारा करता हुआ दिख रहा है।
यहाँ पे अगर इसके नीचे का भाग देखें, ये शुक्र का पर्वत है, घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहने वाली है। और नए फैशन के प्रति, मार्केट में नई चीज़ों के प्रति रुझान आपका एकाएक बढ़ जाएगा और एक लग्जरी, एक सुखद जीवन के प्रति थोड़ा लालायित ज़्यादा रहेंगे, उसके लिए प्रयासरत भी रहेंगे। आने वाले समय में आपको अपने परिवार का सपोर्ट, अपने कुटुंब का सपोर्ट ठीक ठाक मिलेगा और इसकी खुशी भी आपको बनी रहेगी और कहीं ना कहीं जो है ये मन को सुकून देने वाली बात भी रहेगी। यहाँ पे देखें वर्टिकल लाइनें भी लगातार जो है जन्म ले रही हैं। जिस कार्य को हाथ में लेंगे जब तक पूरा नहीं होगा तब तक छोड़ेंगे नहीं। कार्य के प्रति जुझारूपन ज़्यादा बढ़ेगा, इसका प्रभाव भी जीवन पे ज़्यादा पड़ेगा। निम्न मंगल अगर, अगर हम देखें थोड़ा कंफ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति और निर्णय लेने की क्षमता में अभी थोड़ा असर रहेगा। कभी-कभी जो मन स्थिति है थोड़ा डाउन भी रहेगी, लेकिन ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। बृहस्पति शनि की तरफ बहुत ज़्यादा दौड़ रहे हैं, देख रहे हैं, तो परिवार को लेके कुछ चिंताएँ अभी थोड़ी समय तक बनी रहेंगी और कभी-कभी थोड़ी सी परेशानियाँ भी रह सकती हैं, थोड़ा सतर्क रहने की संभावना को दिखा रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा ये साधारण भाव में बैठे हुए हैं अभी, और आपके अंदर भी बृहस्पति अभी साधारणता दे रहे हैं, सामान्य व्यक्तित्व देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनके नैसर्गिक गुणों की वजह से हंसमुख स्वभाव रहेगा। देखा जाए तो दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी। आर्थिक पक्ष अब बयालीसवें वर्ष के बाद से ठीक-ठाक रहने की संभावना दिख रही है, अच्छा रहेगा। यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व आपका बन जाएगा। शनि की स्थिति अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा उभर गया है। सुबह उठने में बहुत ज़्यादा आलस आएगा, तकलीफ महसूस होगी, लेकिन जब बिस्तर छोड़ देंगे तो पुनः आलस्य नहीं आएगा। कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ रहेंगी या कुछ ऐसी वजहें पैदा हो जाएँगी जिसके कारण तनाव की स्थिति बनी रहे और थोड़ा सा जो है भाग्य इस्तेमाल ज़्यादा कर सकता है। तो शनि का मैं बहुत विशिष्ट उपाय दे रहा हूँ, इसको जरूर करें, निश्चित ही लाभ होगा।
सूर्य की स्थिति अगर हम देखें, थोड़ा सूर्य जो है चीजों को काटता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन आगे मछली बना रहा है। तो थोड़ा सा अभी का स्थिति अगर हम देखें, यहाँ पे ये कट रहा है तो चीजों में असफलता को बता रहा है कि व्यक्ति हर चीज में असफलता को पा रहा है। जो व्यक्ति मेहनत कर रहा है, जो परिश्रम कर रहा है, उसका न तो पूरा श्रेय मिल रहा है, न पूरा क्रेडिट ही मिल पा रहा है। जो प्रयास व्यक्ति कर रहा है उसमें सफलता नहीं मिल पा रही है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीजें उभर नहीं रही है, निखर के नहीं आ पा रही है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। आखिर किस रास्ते में जा जाया जाए? चीजों में अड़चने आ रही हैं, चीजें विलंब हो रही हैं, चीजों का उस रूप में फायदा नहीं मिल पा रहा है। आर्थिक स्थिति भी बहुत ज्यादा मजबूत नहीं दिखाई दे रही है। ऐसे में जो आप व्यापार की तरफ जा रहे हैं, वो विस्तार जो मिलना चाहिए, वो फैलाव जो मिलना चाहिए, वो अभी नहीं दिखाई दे रहा है। नौकरी वगैरह भी कर रहे हैं तो नौकरी में वो ग्रोथ नहीं दिखाई दे रही है जिसके लिए आपने अपने आप को खपा लिया हो। लेकिन आगे अच्छा है, अगर आप दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं, सूर्य का उपासना करते हैं, तो आगे मछली का चिन्ह है। अपने कार्य में जो आप कर रहे हैं वर्तमान में, निश्चित रूप से आपको बड़ा विस्तार मिलेगा, बड़ा फैलाव मिलेगा और कहीं ना कहीं उसमें नाम कमाएंगे आप। बुध की स्थिति आपकी बहुत अच्छी दिखाई दे रही है, वाणी की शक्ति बहुत अच्छी रहेगी, व्यापार की समझ बढ़ रही है और निश्चित ही हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझेंगे, योजना बनाकर चलेंगे तो उसका लाभ ज़्यादा हो गए। मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे, सामने वाले को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये अच्छी तरह से जान जाएंगे, इसका फायदा मिलेगा। और धीरे-धीरे व्यापार की समझ बढ़ेगी, व्यापारिक कार्यों में विशेष सफलता दिखाई दे रही है। जिस काम में भी हाथ डालेंगे उसमें पूरी सफलता कहीं ना कहीं अर्जित करेंगे। जो काम आप प्रारंभ करेंगे बीच में अधूरा नहीं छोड़ेंगे, पूरा अवश्य करेंगे और इसका लाभ भी आपको प्राप्त होगा। बहरहाल चंद्रमा की स्थिति अगर हम देखते हैं, चंद्रमा अभी थोड़ा अनबैलेंस दिखाई दे रहा है, थोड़ा मन को गड़बड़ रखे हुए है, कभी-कभी मानसिक परेशानी देता हुआ दिख रहा है, कभी-कभी ये इमोशनली थोड़ा परेशान करता हुआ दिख रहा है और इसके कारण कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहता है, मन भटकता है, मन व्याकुल हो जाता है, मन काम में बहुत ज़्यादा नहीं रहता है। इस चीज़ की ओर ये इशारा कर रहा है।
तो मन पे ज़्यादा प्रभाव डाल रहा है, निश्चित ही डाइजेस्टिव सिस्टम पे प्रभाव डालेगा। पेट हो सकता है थोड़ा परेशान रहे कभी-कभी और थोड़ा नींद आने में दिक्कतों का सामना हल्के रूप में कर सक, कर सकते हैं। कुल मिला के अगर बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा राहु की स्थिति आपको गड़बड़ कर रही है, जिसके कारण सभी चीज़ें अनबैलेंस है। इनको ठीक करने के लिए मैं आपको एक दिव्य योग ध्यान क्रिया, एक दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ और राहु का उपाय दे रहा हूँ। इन चीज़ों को विधिवत तरीके से करेंगे तो निश्चित ही आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। जो काम कर रहे हैं आप उसमें बहुत बड़ी तरक्की आपको मिलेगी और इस तरक्की के कारण आप जीवन में अपनी खास पहचान बना पाएंगे। तो हाथ पढ़ने से ज़्यादा उसका उपाय करना ज़्यादा फायदेमंद रहता है। तो मैं उपायों को विधिवत तरीके से ऑडियो के माध्यम से और लिख करके आपको भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको सफलता मिलेगी। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।